करनाल से गड़ी विवल मार्क पर हरोज बच्चे पढ़ने जाते हैं मोत के मूँ में जी हां ये दशा करनाल से गड़ी विवल मार्की है जहां पर पिछले 5 सालों से कोई भी बस की स्विधा नहीं है पहले प्राइवेट बस थी उनका सही समय था और सभी बसे नहीं होती थी जब कोई हाथसा नहीं होता था लेकिन जब से सरकारी बस इस मार्क पर चलने लगी है ना तो इसकी कोई समय साड़नी है ना ही बसे ठीक है खचड़ा हालत में है ये और रिकोर्ड में इस रूट पर नो बसे चल रही है लेकिन वातसव में केवल चार बस है जिनमें हर रोज कोई ना कोई बस खराब रहती है जिसका खामियाजा लोगों को एवं स्कूली बच्चों को अपनी जान गवा कर भुगतना पड़ता है कोलेजों की विध्यारतियों में बस की अनिमिताओं को लेकर रोश है करनाल गड़ी बीरवल रोड पर बसों की अनिमिता से परशान विध्यारतियों ने सरकार पर लापरवाहे के आरोप लगाए हैं विध्यारतियों का आरोप है कि रूट पर बसों का कोई निशिट टाइ वियस्थ है रोजाना यहां से हजारों की संक्या में छोटे बड़े वहानों का आगमन होता है करनाल और यमना नगर दोनों जीलों के लोग यहां पर आने के लिए हाईवे से होकर जाते हैं इस रूट पर दो साल पहले भी ओवर्लोडिंग के कारण हाथसा हुआ था जिसमें क पर शीरवाद रैली से फ्री हो गए हो तो यह तो जान जाने ही वाली है परिवहन मंतरी किशन परिवार जी तो कुम करण की नीन सोई हुए हैं आखिर में उनको तो कुछ दिखता ही नहीं है रैली है जो बच्चे रोज बसों की खिड़कियों में लटक कर सफर करते हैं क्र करनाल से गड़ी बिरबल मार पर पहले की तरह प्राइवेट बस चलवा दे क्योंकि सरकारी बसों के बस की बात नहीं रही जागो मुख्यमंतरी जी जागो कभी सरकारी बस में सफर करो करनाल से गड़ी बिरबल मार पर आपको पता चल जाएगा कि कैसे बावन सीटर बस में देड़ सो सवारी जाती है। हैन्नेवाद